आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, हमें इस क्वेश्चन में बोला है कि नगेशन को लिखो, ठीक है, जबकि फॉलोइंग कंपाउंड स्टेटमेंट हमें यहाँ पे दिए हुए हैं। पहला स्टेटमेंट क्या है, three plus two equal to five and seven is less than nine, ऐसा कुछ स्टेटमेंट दिया हुआ है। तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले ये जो कंपाउंड स्टेटमेंट है उसको अपन कंपोनेंट स्टेटमेंट में लिख लेते हैं। तो लेट पी जो स्टेटमेंट है वो हमारा फर्स्ट वाला है, क्या है, three plus two equal to five, ठीक है। और क्यू स्टेटमेंट में मान लेता हूँ किसको, इसको सेकेंड वाले को, that is seven is less than nine, ठीक है, ये हमारा क्यू स्टेटमेंट है। ओके, अब इन्होंने दे क्या रखा था, एक तरह से अगर मैं सिंबॉलिक फॉर्म में लिखूं तो इन्होंने दे रखा था पी एंड क्यू, ऐसा कुछ दे रखा था इन्होंने, पी एंड क्यू, ठीक है। यानी कि इसको सिंबॉलिक फॉर्म में अपन कैसे लिख सकते हैं, पी एंड क्यू, ये हमारा हो गया सिंबॉलिक फॉर्म। ओके, अब इसका नगेशन हमें बोला गया है, तो नगेशन अपन जानते हैं, अगर मैं इसका नगेशन लिखूं, नगेशन, ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा हमारा negation of P and Q. और इसको अपन डी मॉर्गन्स लॉ से क्या तोड़ सकते हैं, इसको मैं इक्वल टू लिख सकता हूँ ना, नगेशन ऑफ पी और नगेशन ऑफ क्यू। ये मैं कहाँ से बता पा रहा हूँ, डी मॉर्गन्स लॉ से, ठीक है, डी मॉर्गन्स, डी मॉर्गन्स लॉ से अपन इसको ब्रेक कर सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा नगेशन हो जाएगा, दैट इज जो हमारा पी था उसका नगेशन सबसे पहले होगा। तो पी हमारा क्या था, three plus two equal to five, तो नगेशन ऑफ पी अगर मैं लिखने जाऊँ तो क्या हो जाएगा, three plus two does not equal to five, ठीक है। और क्यू का अगर मैं नगेशन लिखूँ तो वो क्या हो जाएगा, क्यू हमारा था कि seven is less than nine, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगा seven is greater than equal to nine, ये नगेशन हो गया, ठीक है, जस्ट उसका अपोजिट रिवर्स। ओके, अब हमारा अगर टोटल, मैं यहाँ पे टोटल का नगेशन लिखूं, जो हमारा स्टेटमेंट था उस टोटल का नगेशन यानी कि ये वाला चीज लिखना है मेरे को, तो क्या हो जाएगा, three plus two does not equal to five, और इसका मतलब और होता है, ठीक है, तो और seven is greater than equal to nine, ये हमारा डी मॉर्गन्स लॉ से हमने ये नगेशन टोटल स्टेटमेंट का लिख लिया, ठीक है। तो यही हमारा आंसर हो जाएगा। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।